एक रिसर्च की माने तो दुनिया में 98% ऐसे लोग हैं जिन्होंने कभी ना कभी One Sided Love किया है। इसमें से कुछ जनसंख्या ने यह एडमिट किया कि उनका किसी इंसान पर क्रश था एंड कुछ ने यह कहा कि उन्होंने अपने पार्टनर को मनाने की भी कोशिश की एंड One Sided Love को टू साइडेड बनाने की कोशिश की, लेकिन पार्टनर नहीं माना, वो सफल नहीं हो पाए। कुछ ने तो यह भी एक्सेप्ट किया कि One Sided Love उनके लिए कभी ना खत्म होने वाला इंतजार बन के रह गया था। अब इंटरनेट पर पब्लिश्ड इस बंदे की One Sided Love स्टोरी ही सुन लीजिए। इस बंदे ने अपनी पहचान छुपाई है, तो लेट से इसका नाम रखते हैं अविनाश। अविनाश की स्टोरी शुरू तब होती है जब ये 20 साल का था और ये घर गया था अपने दादाजी के तेरहवीं में। वहां इसे एक बहुत सुंदर और सुशील लड़की दिखाई दी जिसको देख के इसके दिल में घंटी बजती है। यहाँ दादाजी का तेरहवीं चल रहा है एंड बंदे को प्यार हो जाता है। अब उसने उस वक्त तो जाकर बातचीत नहीं की कहीं ना कहीं लड़की से, क्योंकि लड़की भी बोलती है अबे शर्म कर ले, दादाजी मरा है तेरा। लेकिन बाद में ऑर्कुट पर जाकर उसने उसकी प्रोफाइल ढूंढ ली और उससे बातें करने लगा। ये 24/7 उसके ऑर्कुट अकाउंट को चेक करता रहता, उससे बातें करता रहता एंड बाद में इसको नंबर भी मिल गया। अब कई साल बातचीत होता रहा। कॉलेज कंप्लीट करने के बाद जब लड़की की जॉब लग गई तब लड़के ने सोचा कि चलो यार अपने दिल की बात हम बता देते हैं। अब भैया इन सब के बीच ना लड़के को तो बहुत ज्यादा प्यार हो गया था, वो तो बावरा हो गया था, उसे पता ही नहीं था कि लड़की जो है उससे प्यार नहीं करती। एक दिन एक पोएम के जरिए उसने अपने प्यार का इजहार किया एंड लड़की का रिप्लाई आया, तुम पागल हो गए हो क्या, वी आर जस्ट फ्रेंड्स, मैंने तुमसे तो ये एक्सपेक्ट नहीं किया था, और हर जगह से ब्लॉक कर दिया।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
इसके बाद भी लड़के ने हार नहीं मानी और किसी तरह कुछ साल बाद फिर से उससे कैसे भी कांटेक्ट किया और एक बार फिर अपने प्यार का इजहार किया और इस बार लड़की का रिप्लाई आया, I am sorry, I love someone else.
I am sorry Babu.
अब यहाँ पर मैं लड़की को दोष नहीं देता क्योंकि उसने फ्रेंड माना होगा, लेकिन लड़के ने अपना एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई करके रखा हुआ था। जनरली अक्सर होता है कोई भी लड़का है उसने किसी सुंदर लड़की को देखी उसको One Sided Love हो ही जाता है। इसलिए आज आपका भाई समर आपको कुछ ऐसे टिप्स देने वाला है जिससे आप One Sided Love के विक्टिम बनने से बच सकते हो। हेलो दोस्तों, मैं हूं samar jha एंड ये वीडियो इस चीज़ पर बेस्ड नहीं है कि आप One Sided Love को पा कैसे सकते हो या अपने प्यार को कैसे पा सकते हो। Relationship वीडियो नहीं है, अगर आप उसके लिए आए हो तो प्लीज़ छोड़कर चले जाओ। इस वीडियो में आपका भाई समर बताएगा कि आप One Sided Love के विक्टिम बनने से कैसे बच सकते हो और लड़की लड़कों के पीछे भागने के बजाय अपने करियर, अपने पढ़ाई पर कैसे फोकस कर सकते हो। आइए सबसे पहले जानते हैं कि आखिर लव क्या है और इसे डिफाइन कैसे कर सकते हैं। अगर मैं बोलूँ लव तो ज़्यादातर लोगों के दिमाग में आएगा लड़का लड़की, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, निब्बा निब्बी। और अगर स्पेशली लड़कों को अगर सोचने बोलो लव के बारे में तो उनके दिमाग में सिर्फ लड़कियां ही आएंगी। जबकि लव तो कोई किसी से भी कर सकता है, अपने मम्मी पापा से कर सकता है, अपने फैमिली वालों से कर सकता है, अपनी बाइक से कर सकता है। लेकिन बॉयज़ को girls मीन्स लव और लव मीन्स girls, बस इतना ही समझ आता है। लड़कों को ये समझ नहीं आता कि ये कोई लव नहीं, ये बस एक अट्रैक्शन है जो कि कहीं ना कहीं हार्मोन्स की वजह से हो रहा है। साइंटिफिक रिसर्चेज की माने तो किसी भी लड़की से अगर आपको प्यार होता है तो उसे आप एक केमिकल लोचा कह सकते हो या फिर हार्मोनल इनबैलेंस कह सकते हो। साइंटिस्ट का मानना है कि रोमांटिक लव को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जा सकता है, लस्ट, अटैचमेंट एंड अट्रैक्शन। ये चीज मैंने पिछले वीडियो में भी डिस्कस करी थी, अब भी कर रहा हूं। साइंटिस्ट मानते हैं कि टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन की वजह से एक मेल फीमेल पहले अट्रैक्ट होते हैं। अट्रैक्शन के टाइम पर आपका दिमाग डोपामिन एंड न्यूरोपाइनफ्रिन जैसे केमिकल्स रिलीज करता है, जिस वजह से प्यार में लोगों को मजा आता है। तो प्यार जो है टोटली एक केमिकल लोचा है, लाइक कुदरत का करिश्मा नहीं है कुछ। जनरली जो मैन होते हैं उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन हाई होता है तो वो फीमेल्स की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। अब उनके गोरे चेहरे, बड़ी आंखें, आईब्रोज, ये सब देख के अट्रैक्ट हो जाते हो। एंड अगर आपको लग रहा है कि ये सिर्फ आपके साथ हो रहा है तो नहीं, ये हर एक लड़के के साथ हो रहा है। अगर आपको किसी खूबसूरत लड़की को देखकर ये लगता है कि यार ये तो वही है जिसको मैं बरसों से ढूंढ रहा था, तो खुद को वही रोक दो, क्योंकि हर लड़के को यही फील होता है। यहाँ पर अपने पापी दिमाग को समझाओ कि भैया ठंड रख ले तू, तेरा काम है तेरे गोल्स के पीछे भागना, करियर के पीछे भागना। तुझे उससे प्यार हो जाता है, जरूरी नहीं है कि वो लड़की भी तेरे में इंटरेस्टेड होगी। तो मन में ख्याली पुलाव बनाना बंद कर और अपने करियर पर फोकस कर, क्योंकि अगर तू अपना टॉप लेवल का करियर बना लेता है तो फिर ऐसी लड़कियां तुझे मिल जाएंगी। लेकिन यहाँ पर अगर तू One Sided Love के चक्कर में फंस गया तो शायद तू उसे चेज करता रहेगा, करता रहेगा और तू अपना करियर बर्बाद कर ले इस चक्कर में। लिटरली One Sided Love में लोग अपना करियर बर्बाद कर लेते हैं। मैं लाइव एग्जाम्पल देख चुका हूँ। जब मैं टेंथ में था ना तो मेरे दो से तीन ऐसे फ्रेंड्स थे जो कि One Sided Love के चक्कर में थे एंड लिटरली उन्होंने नसें काटी थी सामने वाली को दिखाने के लिए, और सामने वाली को इससे घंटा फर्क नहीं पड़ा। और लिटरली जो लोग थे जो One Sided Love के चक्कर में पड़े थे, उसके चक्कर में उन्होंने करियर बर्बाद कर लिया। इवन मैं ये भी कहता हूं कि मेरा एक क्लोज फ्रेंड था जो कि मेरे से ज़्यादा स्मार्ट था एंड, uh, उसने मेरे से ज़्यादा मार्क्स स्कोर किए थे, लेकिन One Sided Love के चक्कर में उसने खुद को ऐसा बर्बाद किया ना कि आज उसकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत बुरी है। नेक्स्ट पॉइंट है लिमिट सोशल मीडिया। अब आप सोच रहे होंगे कि यार इसका सोशल मीडिया से क्या कनेक्शन है, तो यार सोशल मीडिया पर ना लोग गर्लफ्रेंड, Relationship, इन सब का फोटो, वीडियो, रील्स वगैरह शेयर करते रहते हैं। और अमेरिकी research agency Pew Research Center की माने तो रफली 10 में से 8 यानी करीब 81% ऐसे लोग हैं जो कि दूसरों के Relationship से रिलेटेड पोस्ट वगैरह देखते रहते हैं। तो जब आप सोशल मीडिया पर देखते हो कि यार घोड़ों को ना मिल रही घास और गधे ले जा रहे हैं च्यवनप्राश, तो आप भी सोचते हो कि यार इनकी गर्लफ्रेंड है मेरी क्यों नहीं। तो यहाँ से आपका भी मिशन बन जाता है कि यार मैं भी, अ, सिंगल से मिंगल हो जाता हूँ। प्लस आप लव स्टोरी मूवीज बहुत ज़्यादा देखते हो तो आप किसी भी खूबसूरत लड़की को देखते हो, आपके दिमाग में आपका लव एंगल चलने लगता है, लव स्टोरी चलने लगती है, आप One Sided Love करने लगते हो, क्योंकि जैसा दिखाया जाता है मूवीज में पहले One Sided Love करो फिर अप्रोच करो, लड़की पट जाएगी, लेकिन लड़की पटती नहीं है, लड़की आपको रिजेक्ट कर देती है। रिजेक्ट होने के बाद आप सोचते हो अब तो वो दोस्त भी नहीं रहेगी, इससे बेटर कि चलो यार फ्रेंड बन जाते हैं, आप फ्रेंड जोन हो जाते हो। तो मेरे भाई सोशल मीडिया पर या फिर मूवीज में जो भी चीज़ें आप देखते हो लव स्टोरीज वगैरह, वो कहीं ना कहीं आपको बनाकर दिखाया जाता है। अगर मैं इंडिया की ग्राउंड रियलिटी बताऊं तो 2018 का सर्वे बताता है कि 93% जो मैरिजेज हैं इंडिया में वो अरेंज मैरिज हैं, मात्र 3% मैरिज लव मैरिज है। ज़्यादातर लव मैरिज इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि लड़का सफल नहीं होता है और लड़की कहती है अब्बा नहीं मानेंगे। The more you chase the more it will run away. एक कहावत है कि आप किसी चीज़ को जितना ज़्यादा चेज करोगे वो चीज़ आपसे उतना दूर भागती जाती है। लव के केस में ऐसा होता है एंड ये साइकोलॉजिकल फैक्ट भी है कि आप किसी इंसान के प्यार को जितना ज़्यादा चेज करते हो वो इंसान उतना ज़्यादा आपसे दूर भागने लगता है, आपसे नफरत करने लगता है। आपने ये चीज़ देखी भी होगी कि आप किसी इंसान को बहुत ज़्यादा प्यार दे देते हो, बहुत ज़्यादा वैल्यू दे देते हो, बहुत ज़्यादा उसकी केयर करने लगते हो, तो बदले में वो इंसान आपको क्या देता है? बदले में वो इंसान आपको आ, कैसे भी ट्रीट करने लगता है। तो जब आप One Sided Love में होते हो तो आप इस उम्मीद में होते हो कि सामने वाला कभी ना कभी हाँ करेगा एंड आप उसको लव, केयर, सपोर्ट दिए जा रहे हो, दिए जा रहे हो। अगर आपने सामने वाले को बताया भी नहीं है कि आप उससे प्यार करते हो, फिर भी आप उसे बहुत लव, केयर, सपोर्ट देते हो। क्यों? क्योंकि आप उसे इंप्रेस करना चाहते हो ताकि वो आपसे इंप्रेस हो जाए। आप हमेशा इस उम्मीद में होते हो कि कोई एक दिन वो दिन जरूर आएगा जिस दिन वो मेरे प्यार को स्वीकार करेगी और मेरे वरमाला को भी स्वीकार करेगी। अंत में आप उसके आगे पीछे भाग करना टूट चुके होते हो, उसे कह कह करना टूट चुके होते हो। और कई लोग तो ये भी महसूस करते हैं इसके बाद कि उन्होंने तो अपना सारा कुछ बर्बाद कर लिया इस चक्कर में, अपना करियर भी डुबा लिया और लड़की भी हाथ में नहीं आई, ना खुदा मिला ना मिसाले सनम। तो बेटर ये होगा कि आप पहली बार में ही समझ जाओ कि पसंद करने वाला इंसान आपको पहली बार में भी पसंद कर लेगा और ना पसंद करने वाला हजार बार में भी पसंद नहीं करेगा। ये एक्सेप्ट करो कि आप किसी को जितना चेज करोगे वो उतना भागेगा, तो it's better आप किसी को चेज ही मत करो, अपने करियर को चेज करो, लोग आपको चेज करेंगे। क्योंकि लोग किसी को चेज करने में ना सारी हदें पार कर देते हैं, कोशिश करते रहते हैं, उम्मीदें गड़ाए रहते हैं, कोशिश करते रहते हैं, लेकिन अंत में समझ आ जाता है कि नहीं यार कुछ नहीं होने वाला। मेरा मानना है कि मैं किसी और को चेज करूं, इससे अच्छा कोई मुझे क्यों ना चेज करे। खुद को मैं क्यों ना ऐसा बनाऊं कि सामने वाला मुझे चेज करे, ना कि मुझे उसे चेज करना पड़े। Last point, be a high value man. ये One Sided Love के चक्कर से बाहर निकलो और खुद को इंप्रूव करना शुरू करो। सेल्फ इंप्रूवमेंट पर ध्यान दो और खुद को अपना बेस्ट वर्जन बनाओ। खुद को मेंटली, इमोशनली हर तरह से स्ट्रांग बनाओ। खुद के सेल्फ वर्थ को पहचानो। अपना करियर बनाने पर फोकस करो, वेल्थ बनाने पर फोकस करो, हेल्थ बनाने पर फोकस करो, फिटनेस बनाने पर फोकस करो। खुद को इतना बिजी कर लो कि आपको अपने पास्ट को याद करने की फुर्सत ही ना मिले। जितना ज्यादा आप खुद के इंप्रूवमेंट में टाइम इन्वेस्ट करोगे उतना ज्यादा आप लोगों के लिए वैल्यूएबल बनोगे। उसके बाद आपको किसी लड़की को अप्रोच करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लड़कियां आपको अप्रोच करेंगी। लेकिन याद रखना, आपके लिए हमेशा आपका फर्स्ट प्रायोरिटी आपका पर्पस यानी आपका करियर होना चाहिए, आपके गोल्स होने चाहिए। आपका समर भाई भी वही कर रहा है, सिर्फ अपने करियर पर फोकस कर रहा है, अपने गोल्स पर फोकस कर रहा है एंड आप लोगों की लाइफ बेहतर बनाने के लिए videos बना रहा है। मैं आपके साथ ही हूं, ग्रो कर रहा हूं, मेरे साथ आ जाओ, ग्रो करते हैं साथ में। I hope आपको वीडियो पसंद आई है। पसंद आई तो फटाक से एक लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें एंड इस वीडियो को दबा कर शेयर कर दें उन लोगों के साथ जो कि One Sided Love के चक्कर में फंसे हुए हैं। Thanks for watching guys, love you.